अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है FEMORAL SHEATH। लास्ट वीडियो में हमने फेमरल ट्रायंगल पढ़ लिया था और FEMORAL SHEATH हमारे पास फेमरल ट्रायंगल के ही कंटेंट में होता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो FEMORAL SHEATH है ना हमारे पास, वो एक फनल शेप्ड स्लीव फेशिया होता है। अपर थ्री से फोर सेंटीमीटर जो फेमरल वेजल्स होते हैं ना, उनको इंक्लोज करके इसने रखा हुआ होता है। फेमरल वेजल्स में मतलब फेमरल आर्टरी और फेमरल वेन आ जाती है। उसके बाद हम इसकी फॉर्मेशन देख लेते हैं। ये हमारे पास ना दो फेशिया से मिलके बनता है। एब्डोमेन की फेशिया से हमारे पास बनता है। इंटीरियरली देखा जाए तो हमारे पास इसमें फेशिया ट्रांसवर्सैलिस आता है। फेशिया ट्रांसवर्सैलिस हमारे पास ट्रांसवर्सैलिस एब्डोमिनस मसल का फेशिया होता है। पोस्टीरियरली हमारे पास फेशिया इलियाकस आता है। नाम से ही ज़ाहिर है कि जो इलियाकस मसल है उसका जो फेशिया होता है वो इसकी पोस्टीरियर वॉल बना रहा होता है। और इन्फीरियरली क्या होता है कि यही जो हमारे पास FEMORAL SHEATH है ना, ये फेमरल वेजल्स की कनेक्टिव टिश्यू के साथ मर्ज कर जाता है। उसके बाद हम इसके कंपोनेंट्स देखते हैं कि हमारे पास जो FEMORAL SHEATH है ना वो तीन कंपोनेंट्स में डिवाइड की गई है। एक हमारे पास लेटरल होता है जिसको हम आर्टीरियल कंपार्टमेंट भी कहते हैं, और दूसरा हमारे पास इंटरमीडिएट होता है जिसे हम वीनस कंपार्टमेंट कहते हैं, और तीसरा हमारे पास मीडियल होता है जिसे हम लिम्फेटिक कंपार्टमेंट भी कहते हैं। नाम से ही इसके कंपोनेंट्स को याद करना बहुत आसान है। अगर देखा जाए लेटरल आर्टीरियल कंपार्टमेंट है तो मतलब इसके अंदर हमारे पास आर्टरी प्रेजेंट होगी। एक तो हमारे पास इसके अंदर फेमरल आर्टरी प्रेजेंट होती है और साथ ही साथ इसके अंदर हमारे पास femoral branch of genitofemoral nerve भी प्रेजेंट होती है। उसके बाद अगर हम इसका सेकंड कंपार्टमेंट देखें जो कि वीनस कंपार्टमेंट या इंटरमीडिएट कंपार्टमेंट है, उसके अंदर हमारे पास फेमरल वीन प्रेजेंट होती है। और जो हमारे पास इंटरमीडिएट या लिम्फेटिक कंपार्टमेंट है, ये हमारे पास थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है कि ये हमारे पास ना बहुत ही इन तीनों कंपार्टमेंट में से सबसे छोटा कंपार्टमेंट होता है और इसको हम क्या कहते हैं, फेमरल कैनाल कहते हैं। और इसके अंदर हमारे पास नाम से ही ज़ाहिर है कि लिम्फ नोड्स और लिम्फेटिक्स वगैरह होते हैं। इस डायग्राम के थ्रू इसको समझना ज़्यादा आसान है। ये हमारे पास जो है FEMORAL SHEATH है जिसने हमारे पास अंदर फेमरल वेजल्स को इनक्लोज़ किया हुआ है। अगर देखा जाए ना तो ये FEMORAL SHEATH जो है लेटरल साइड से स्ट्रेट होती है और लेकिन जो मीडियल साइड है ना उससे थोड़ी सी ऑब्लिक होती है। और इंटीरियरली हमने पढ़ लिया कि फेशिया ट्रांसवर्सैलिस से बनाता है, पोस्टीरियरली फेशिया इलियाकस से बनाता है और इन्फीरियरली हमारे पास ये इन वेजल्स की कनेक्टिव टिश्यू के साथ मर्ज कर जाती है। ये इसकी मीडियल साइड है और ये इसकी लेटरल साइड है। हमने पढ़ा है तीन कंपार्टमेंट्स होते हैं। सबसे पहले कंपार्टमेंट में हमारे पास आर्टरी होती है, ये है फेमरल आर्टरी, और साथ ही साथ हमारे पास femoral branch of genitofemoral nerve होती है। ये हो गई। सेकंड कंपार्टमेंट में हमने पढ़ा कि जो है फेमरल वेन होती है हमारे पास, ये फेमरल वेन है। और थर्ड कंपार्टमेंट हमने पढ़ा कि सबसे स्मॉल होता है और उसको हम फेमरल कैनाल कहते हैं और उसके अंदर हमारे पास लिम्फेटिक्स होते हैं। इस तरीके से भी इसके डायग्राम को हम हम समझ सकते हैं।
ये हमारे पास सबसे पहला कंपार्टमेंट है, ये सेकंड है और ये थर्ड है। और आप थर्ड देख सकते हैं कि सबसे स्मॉल है जिसके अंदर हमारे पास फेमरल कैनाल है। सेकंड में हमारे पास फेमरल वेन है और जो हमारे पास लेटरल साइड पे इसका कंपार्टमेंट है उसमें हमारे पास फेमरल आर्टरी और फेमरल नर्व है। उसके बाद अब हम इसका जो सबसे स्मॉलेस्ट कंपोनेंट है ना, which is femoral canal, इसको हम पढ़ेंगे क्योंकि वो भी हमारे पास इंपॉर्टेंट है। और फिर मैं उसमें आपको बताऊंगी कि इसकी जो फॉर्मेशन और बाउंड्रीज वगैरह है वो सारी चीज़ें मैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी।